राधान दिली में बीतो दिनों हुई बरसात के चलते रूहनी सेक्टर 16AV ब्लोक में बस इस्टेंड गिरने के कारण इस्थाने लोगों को और रहगीरों को कई तरह की परशानियों का सामना करना पर रहा है। बताया जा रहा है कि बस इस्टेंड को गिरे लगभग दो हफते से जादा का समय बीच चुका है लेकिन प्रशासन अभी तक इसकी अंदेखी कर रहा है। आपको बताते कि इस्टेंड के तूटने के कारण किसी भी व्यक्ति के हताहत होने की खबर सामने नहीं आई है। लेकिन इस्थान लोगों का कहना है कि जिस दिन इस्टेंड गिरा था उस समय वहां कुछ लोग बैठ कर खाना खा रहे थें। और वहीं खड़ी एक गाड़ी छटी गरस्त हो गई। जिसको लेकिन इस्थान लोगों में प्रशासन के खिलाफ नाराज की देखने को मिली। तस्वीरों में आप साफ देख सकते हैं कि किस तरह से बस इस्टेंड की जरजर हालत होई पड़ी है। जिससे अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं कि पहले ही अगर इसकी मरमत कर दी जाती तो शायद इसका परणाम आम जिनता को नहीं पुकतना पड़ता। इस्थान लोगों का कहना है कि दो हफ्ते से ज़्यादा का समय बीच चुका है मगर प्रशासन का इसकी और कोई ध्यान नहीं जा रहा है। जिसको लेकर इस्थान लोग जल से जल इस्थिती को ठीक करने की मांग कर रहे हैं ताकि यहाँ पर आवाजा ही सुचारू रूप से चालू हो सके। ऐसे में अब देखना होगा कि प्रशाशन के द्वारा इस और कब तक ध्यान दिया जाता है। ताकि लोगों की सुवधा के लिए बनाया गया यह बस इस्थेन ठीक हो सके और लोगों को परिशानी का सामना ना करना पड़े। कुछ लोग खाना खा रहे थी इस पर 15 दिन से उपर ही हो गया इसको तो ना कुछ सुनवाई है ना कुछ है बीच में गिरा हुए क्या है तो आवाज आही कोई कोई फरक पड़ा होगा बहुत पड़ा है फरक यह जब गिरा था तो कोई हासा भी हाता हासा आई गारी गुड पंदरा दिन हो गया तक किसके चोटट प्याई थी एक खाना कह रहा था खाना लएक के भागा आगू और जब से कोई अधिकारी आया थी दो गंदे आये थे देखके चले गए फोर्टू लएके गए तिक दिर होगे हाटा हो गया एक को एक पहले आया एक गाड़ी भी दब दिन हो गया है मेरे ख्याल से 28-39 तरीको Saturday Sunday था Friday था उस दिन बारी शोरी थी तो एकडम से इसके नीचे पाच्छे बंदे खाना खारे थे एक बंदा स्कूटर के उपर था एक बंदा स्कूटर के उपर था उसके उपर जाके गिरा है उसके उपर गिरा है तो वह बलबाल पूरा स्टेंड उसको पर गिरा पुलीस वाले को फोन किया गया MCD को फोन किया घै विर उसके बाद एक कोई नहीं आया एक भावान के तएक टैaking नियों है लेकिन वह आदमी ही मरते बचाँ झाल झाल